नरेंद्र मोधी जी की पॉपलोर्टी खतम हो चुकी है तब ही जो खुद को चपपन इंच की चाती वाला नेता कहते हैं नरेंद्र मोधी जी को खुद मालों में देश मुझे गाली दे रहा है उनने नोटिस भी कर रखी है उनने कहा है कि हम गाली को आसिरबात की तरह लेते ह अज़िती बाढ़ा धिर के पांवेश लेंठ्या फेस्ट्राइस करते McNam भर में अब दिल्पीयां ज़नतर मतर पे मौझंद और आप सभी का आज में स्वागत है मेरे साथ हैं Saenger जी आम इसे बात करेंगे उन सबसे पहले तो पहलवानों का धरना जो लगबग एक महने से चल रहा है यहां पर अभी तख सरकार की तरफ से कुछ भी आसवासन नहीं मिला है और अभी एक और गर्मा गरम मुद्दा चल रहा है संसत पर सियासत चल रहा है कि सारी पिपक्षी पार्टियां जो है लगबग 15- 16 पिपक्षी पार्टियां है वो नए संसत का उद्खाटन का विरोध कर रही है बहिसकार कर रही है अम इन तमाम मुद्धों पे इन से बात करें किस तरीके से देखते हैं पहले तो इस धरने को यह बताई है बड़ा दुख होता है कि देश में बेटियों का सोशल करने वाल सच्छम नहीं है यह बारती इंता पार्टी के नेता राजना सिंग जी कहते थे व्यक्ति व्यक्ति से बड़ी पार्टी और पार्टी से बड़ा देश आज एक गुंडे के लिए इस पूरी पार्टी के सांसत खोद रच्छा मंत्री है इस समय जो बड़े-बड़े मंच में करते हैं अब क्या हुआ ब्यक्ति से बड़ी होती है पार्टी और पार्टी से बड़ा होता है देश आज बड़े-बड़े अधिकारी यहां तक की चीप जर्शिस ऑफ इंडिया काम कर पाने में सच्छम नहीं है यह है नरेंद्र मोधी सरकार की बास्तविक्ता आज गुंडो का सामराज भारत के नागिरकों को प्रतारित कर रहा है जिसे हम कहते हैं कि हिंदुत की सरकार है यह है सच यह सच नरेंद्र प्रदानमंत्री के साथ खड़े हुए हमारे देश में भेजे अब अब अगरिक अपने प्रदानमंत्री का विरूद कर रहा है कि मोधी को क्यों बुलाया पता है आपको उसी अश्टेलिया ने डोकुमेंटरी देख ले ना चैनल आप देखते ही नहीं हो आपको तो मोधी की बाबाई करने नितिन सेंगर जूट नहीं बोलता कभी प्रमालिक तोर पर ही कहते हैं आज अस्टेलिया के प्रदानमंत्री के खिलाप अस्टेलिया में आए अल्ला बोल हो रहा है आप जाएंगी आप पता लगाई यह नेट पर नेट है तो इंटरनेट चल तो रहा है समझ देने को तयार नहीं है भारत के प्रदानमंत्री को दुनिया में आलोचना हो रही भारत के प्रदानमंत्री की दुनिया आलोचना कर रही है हमारी अरे वो तो हमारे देश के प्रदानमंत्री के इताना साही रवया की एंकार है वो कि आप एक कमजोर देश के प्रदानमंत्र किसी ही देश का राजा हम एक शनातान मंत्री को हमारत के चील SARAH है covered देश का निकाला 1 दुरबराग भूर तरीका यह बारत के सास्कों को सोभा यह रहा है लाइग देखिए जो हम बोल रहे हैं बोलर रहे हैं सटा में आना एक बात सटा में आने के लिए उन्हें किस परकार से जूट बोला कितने लोगों हमारे देश को गुमरा किया आपके रामजेट मिलानी कह रहे कि बहुत अच्छे नरेंद्र मोदी जी नेता है आज सुप्रीम कोट के जज कह रहा है कि लोग तंतर कत्रे में समझ में आई बाबा रामदेप बड़ा इनको नेता बताते थे वो खुद चोर निकला बाबा रामदेप जिसे हम बाबा मानते थे आप देखा कितने टीवी चैन संद आया वो तुमें बाबा दिखाई देता है मैं नितिन सेंगर ठाकर बोल रहा हूं इसमें किया है वो इसमें किया संतों को पैचानने की भी सकती नहीं बची क्या बारत के नागर को मैं बला सरनातन धरम चलाते हो संत थे नरेंद्र गीरी मांत जिनकी अत्या हो गई लुक मंत्री के सासन काल में नर्यंद्रगीरी की अत्या होती है मानत की तब एक भी संगटन की आखें नहीं खुल नहीं इस तरीके के शलेंत्रकारी इन संगटनों को समझते हो जो हमारे राजपूतों को बदनाम किये है ऐसे संगटनों के कारणा देश कितने गड़े में चला रहे हैं मानत नर्यंद्रगीरी की हत्या पर क्यों नहीं बोल रहे हैं वो लोग जो पाल घर में अल्ला मचा रहे थे मैं पूछना चाहता हूं मनीश सौधिया को पुलिस इस तरह से बेज़त करके कशीट के ले गई गर्दन पर हाथ रखके जो दिल्ली के डिप्टी सीयम है कहां मर गए बो राजपूत जो यहां पर इन बेटियों के नियाय क्यों में दखल दे रहे थे कहा रहे थे टेक्टर इतने लाग टेक्टर लैएंगे मनीश सौधिय राजपूत नहींगे Introdu हैं स सौधिय ठाक होरे हैं माराना प्रताप भी राजपूतों आता है कहां ज्यात क खड़ा करके कीमत पसूलते मुकदमे लगते हैं मारे बाईयों पर आज हमारे समाज को ऐसे संगठन चोर अद्वेच्चों से बचना पड़ेगा एक बार फिर से मोधी सरकार आएगी और किसी के कहने से आएगी किया अभी तो करनाटक में भी आ रही थी देश जब बना बेब करते हैं जैसे संसत को उन्होंने गौह मुत्र से दोया है बिल्कुल ऐसे लोगों के जाने पर दोना चाहिए जब यह लोग अखिले से आदब जी के सरकार के बाद योगी जी दो सकते हैं तो यह तो बहुत जादा गिरे हुए लोग है धरम का दिखावाई यह करते हैं करके संबेदान की दज्जियां उड़ाई जा रही है और आज यह भी भूजन समाज का नेता है जो संबेदान की ताकस से नेता है जो आज बाइकाट करने की इमत रखता है नहीं सिर्फ वही नहीं डियू के प्रोफेसर ने भी हल्ला बोल दिया है बीमराओ के चैप्टर प अज जसाव अपनी बात नहीं बोल पा रहे है देश के सामने अज एक IPS अपनी डूटी नहीं कर पा रहा है गांधी को तो गाली कोई भी दे सकता है गांधी जी तो आज जिंदा होते है तो ने गाली देते तो वो बुरा नहीं मानते सीधी बात तो यह है अब अपने लिए कुछ कि रही है उनके तो करम खराब है मोधी जैवाजय कांग्रेस की जूटभा औन ने dollar की चांग्रेस की दो गुनाे कप दो करोड रोजगार आज बच्चे पढ़े नहीं पारे, 30 लाग स्टुडेंट इस देश से बाहर पढ़ने गए हैं इस्किल इंडिया बनेगा, इस्किल रहेगा तब तो आपको कसम खाली है कि मोधी का परचार करोगे, मोधी को मान बना के मान होगे, परचार से मान नहीं बनते, चरित्र से मान बनते है मैडम, बेवेका नंदी जी का चरित्र था, मातमा गांदी जी का चरित्र था, सुवाच्चंद्र बोजी का चरित्र था, इनको अखवार में किसीने मा करना चाहिए प्रते देश की राजनेतिक दल को इसका बिरूत करना चाहिए ठीक है और इस उद्गाटन में नहीं जाना चाहिए और बैसे भी नरेंद्र अकेले रह गए है आज उनके साथ जो खड़ा है वो केबल दबाब की वज़े से खड़ा है आने वाले दिनों में अगर इनोंने दबाब में अपनी चुपी नहीं तोड़ी तो यह भी मिट जाएंगे परबाद हो जाएंगे कुछ नहीं बचेगा आज हमें लड़ना पड़े नरेंद्र मोधी जी देखती नहीं कितना रोएं आज तक अगर उनकी नोटिस करोगे ना रोने वाली नोटंकी कोई बेरूपिया नहीं तने अच्छी तरी केसे कर पाएगा जैसे हमारे देश का प्रदानमंत्री एक्टिंग करता रोक है नोट बंदी में देखना भाया टा अपने ट्विटर पे अपना मोधी तो टॉलेट जाते हैं वक्त फोटू नहीं डालता है बागी तो सब फोटू है रिष्टायल के ऐसा हो रहा है क्या नेरुजी बनना चाह रहा है अरे खांदानी रईस थे नेरुजी चाय वाले नहीं थे समझे माई चाय वाले से क्या दि अपनी जमीन है समझे आज राहुल गांदी जी पर घर नहीं है तो आपने गलत का अगर हम सपना देख रहे हैं अगर हम गरीब माके बेटे हैं तो क्या हमारा अधिकार नहीं प्रदान मंत्री बनने को सब्सक्राइब हो तुमने अब रोटी भी चीनली तुमने उससे मतलब कैसे गरीब हो तुम अमीरों को देश दे दिया पूरा हमारे देश का जितना पैसा जमाता सब उद्योग पतियों के करजे माप कर दिये तुमने अब पीएप मजदूरों का पैसा लगा दिया अभी जब इनकी हिंडन भरकती रिपोर्ट से अडानी की जब हालत पतली हो तुमारा चसम ही घराब है तुम सच देखने नहीं नहीं चाहते तुमसे तो बात बो करें जिसके सिंग निकल लाए हो पच्छाटर रुपए का सिक्का आ रहा है अभी नहीं संसागर के का करें दो जार का नोट भी आया था चीप भी तो लगा था बोई तो कह रहा है दूनो फिर का के लिए बंद करना पड़ रहा है कब तक उल्लू बनोगे अब वो फिच्छा रुपए का चला रहा है बहीया इतना बुराई कर रहे हैं कि आप लोगो दिखी ने रहा है सोवी जब मन की बात का सोवा एपिसोड पुरा हुआ था तो सौका सिक्का भी लॉंच किया था भाईया जे फालतू बने के काम क्यों बता रहे हैं देश मंदे को रोजगार की ज़रुएत है और इन्हें प्रदा मंत्री बना के भूल कर दी कि अब हम लोगों में टेलेंटी नहीं है है टेलेंटी नहीं है अर्विंद केजिवाल कहते हैं चौथी पास राजा यह सब गलत है ना तो मोधी जी ना खुद बोला कि मैं पढ़ा लिखा नहीं उसलिए आगे बढ़ गया हूं तुम तो भालतु राहूल गांदी से कौन पर आपरी करना तो राहूल गांदी को पपू कहते हैं बाईया वो दुनिया की सर्वसरेश यूनिवस्टिक केमरेज का पढ़ा हुआ है बलेक बेल्ट आदमी है निकी तरह फाकीर नहीं है वो राहूल गांदी जी है फिर 400 को पपू बना रहे ते बना पाई क्या हजारो करोड रुपे लगा दिया सब एक सच्चे आदमी को पपू बनाने में हाद देखो उनका चरित्र सामने किसी के चरित्र को बदनाम नहीं कर सकते हैं जी याद रख लेना अब क्या राहूल गांदी जी कैमरेज उनिवस्टी चे पढ़े तड़ी पार अब जी हमें साका लो चार्ज इस अब चारे टांगे गूम रहे हैं क्या बोले अपू बढ़े लेकिन आप एक चीज़ तो मानें कि 2014 के पास सबका साथ सबका विकास हुआ है आई उस्मान भारत डिजिटल इंडिया स्किल इंडिया और डेबलब इंडिया बन रहा है 2014 के पास यूनिबश्टी फोड़ दी बीसनल बेच दिया सच्चा बंद हो गई सबरी बच्चे सबकों पर आके अपनी मांगे नहीं रख सकते नरेंदर मोदी जी ना रही बची सबरी बच्चों के आयादी चीन रखी है बेटिया निया के लिए बटग रही है पलिस वाले क रख धामनी कर पा रहे हैं, जसा भैसला नहीं सुना पा रहे है, ED west percent, RSS बन गही है, क्रामनी कर पा रही है बहिया वड़े दुखी है डेसमें लोग नरेंदर मोदी जी चुटगारा पाने के लिए आज 24 में जनता एकमत बोट करेगी नरेंदर मोदी जी के नाम को तो बोट नहीं निकलेगा अब टेलिवीजन में एक वो किया गया समिक्षा किया गया जिसमें दिखाया गया है कि राहूल गांदी को कितना पसंद करते हैं और म टीवी से तो तो मुझे सचनी देख रही अगर वो पत्रकार सही बता देती कि मोधी जी को 5% लोग परसंद कर रहा है तो तो समझ लो फिर कुछ भी हो सकता था नरेंदर मोधी जी की पॉपलोर्टी घतम हो चुकी है तभी तो इसा वो क्यों करेंगे वो जमीन से उठे हुए तभी मन की बास सुनाने के लिए पूरे देश के प्रसासन को सब काम छोड़े कि हमाई मन की बास सुनवा गांधी जी न कभी ऐसे कई कि हमाई संग चलो वो तो खुद चल दिया नमक की तरफ देश अपया पीछे चल दिया उन्होंने नहीं का कुछ स्कूल के बच्चों को स पक गये लोग कैसी बात करते हो कॉंग्रेश देश की आत्मा है कॉंग्रेश ने हमें रोजगार दिये कॉंग्रेश ने हमारे बविस्च बनाए कॉंग्रेश ने इस भारत को जिसका दुनिया में मजाक उड़ाय जाता था उसमें सर्वस्रेश्ट बारत एक लुकतंत्रिक देश है, कॉंग्रेश ने सिद्ध किया, गांधी परवार के नेताओं ने इसे देश को दुनिया में गौरवानवित किया है, नरेंदर मोदी जैसे ना जाने कितने लोग आए और चले गए, खाम गाम की बातने करके, जो सच्चा ही है वो आपके सवाल, आखरी सवाल सेंगर आपने ये प्रदर्शन देखा है, धरना देखा है बेटियों का, और प्रिजभूसन सरन सिंग इनको मंत्रा कहते है, भी ने स्फोगाट को मंत्रा कहा है, आप इसे क्या कहना चाहेंगे, और इसी से हम लोग अपना बाचित करा है, नरेंदर मोदी जी की नाकामी और प्रसा आदी नहीं की है, ममता बेनर जीन है, उनको दीदी ओ दीदी, बलमुडा पहन लो, किस तरीके की बात, सोनिया गांदी जी, एक बिदेशियों के जिनने भारत की परंपराओं को निवाया, आज तक गांदी परवार की जट के साथ, भारत की सबिता संस्कृति के साथ रह रह जो कर उनको कांग्रेस की बिद्वा कहना, ऐसे लोगों की बातों पर आप मुझसे टिपनी नाल है, एक और एक और आखरी सवाज, जब करनाटक में प्रदान मंत्री चुनाव करने के लिए गये थे, तो उस दोरान उनने कहा था, कि अगर कांग्रेस बजरंग दल पर बैन जो करने कहां पर आप के देवता और बजरंग दल गुंडों का जिसमें आतंगवादी पनपते हो, साधी परिके सिंग तागर संते क्या, जिसने माले गां में पोले, सम्झोता एक्स प्रेस में पोले, हमंद करकरे को मरवा दिया, जिसने सड़ेंधर पूरुबक, आप इनक बगवान मांते हैं, बजरंग बली और बजरंग दल, मतलब एक दल गुंडों के संगटन हमारे उत्तर पर देश में, सुबोष सिंग S.I. की अत्या करने वाले बजरंग दल के लोग, दंगा गुंडे करने वाले, अभी यह जिया नियू में गुंडा कर दी करी, बेटियों अगर नहीं करेंगे हम, तो बारत कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा, कभी बारत दुनिया में बिश्गुरू नहीं बन पाएगा, RSS को प्रतिबंद करके ही हम आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारे देश में जो कुछ भी है, आरजकता फैलाने वाले और देश के प्रतिश तारिक को देखिए, देश के राष्टपती का हाँ किस तरीके से अपमान हो रहा है भारत में, ये RSS की देन है, कहीं वो आदिवासी है कहीं इसके लिए तो नहीं? अगर आप देश की बात करते हैं तो, इस बात को समझेना पड़ेगा, उनका अपमान हमारे बारत का अपमान है बहुत बहुत धन्यवाद सेंगर जी आपने हमारी बात सुनी, इन्होंने बहुत तरीके से अपनी बात रखी है लेकिन लगातार इन्होंने बीजेपी पे हमला किया है और मोदी जी के बारे में बहुत कुछ कहा है आप कितने सहमत हैं, कितने ऐस सहमत हैं, इनके बातों से, हमारी बातसीत से, अपनी राय कमेंड बॉक्स में जरू दीजेगा दन्यवाद